आप सभी को जैमसी की, आशा करता हूँ, आप सब लोग सुरक्षित हैं, जिस प्रकार हम लोग हर दिन परमेश्वर के बारे में कुछ चीजों को सुन रहे हैं, आज भी हम परमेश्वर के गुण के बारे में देखते हैं, परमेश्वर पवीत्र है, हम वचन से देखेंगे, पहला पत्रस, उसका अध्या एक बचन 15 और 16 इस प्रकार लिखा है, पर जेसे तुमारा बुलाने वाला पवित्र है, वैसे ही तुम भी अपने सारे चालचलनों में पवित्र बनो, क्योंकि लिखा है कि पवित्र बनो, क्योंकि में पवित्र हूँ. यहां पर हम परमेश्वर की पवित्रता का बार में देखते हैं और उसके साथ साथ हम इस बात को भी देखते हैं कि परमेश्वर की पवित्रता के प्रती हमारा रवया या परमेश्वर की पवित्रता को देख करके हमें क्या करना है जब भी हम किसी नई जन्मेवे कोई बच्चे को हम देखने के लिए जाते हैं तब हम उस बच्चे को देख कर ही हम यही कहते हैं कि यह बच्चा तो अपना पिता जी जैसा दिकरा है या अपना माद जैसा दिकरा है करके हम बताते हैं हर वक्त हम उसी बात को सोचते हैं कि ये किस के समान है उस बात के उपर हम दियान लगाते हैं यहां पर भी हम जानते हैं कि परमेश्वर हमारा पिता है और हम परमेश्वर के संदान हैं और जैसे ये वच्छन जो हमने देखा उसमें लिखा है कि परमेश और पवित्र है तो परमेश चाहते हैं कि हम भी पवित्र बने हमें बुलाने वाला परमेश और पवित्र हैं तो हम भी अपने सारे चाल चलन में पवित्र बनना हैं ये परमेश चाहते हैं क्योंकि पिता आपको दन्यवाद देते हैं और इस दिन के लिए परमेश्वर जब आपने हमें वचन से इस बात को समझाया कि पवित्र परमेश्वर को जब हम अनुसरन करते हैं तो हम भी पवित्र बनना चाहिए परमेश्वर यह हम अपने सामत से अपने शक्ती से हमारे बुद्धी से हम नहीं कर सकते हैं आपके पवित्र आत्मा के सामत और सहायता में चाहिए परमेश्वर और हम मांगते हैं येशु मसी आप हमें मदद करें ताकि हम भी पवित्र बन सकें और आपके साथ एक सही संबन में हमेशा हमेशा करने जूट सकें परमेशुर हमारे और आपके बीच में जो भी बादाएं हैं जो में पवित्र बनने से रोकती हैं उन सारे बादाओं को येशु मसी के नाम से आप दूर करें और हमें मदद करें परमेश्वर की हमें एक पवितर जीवन जीएं और आपको प्रसंद करें येशु के नाम से इस परातनाओं को मांगते हैं आमेन